दोस्तो आज हम आपसे एक बहुती इंटरस्टिंग बुक के बारे में बात करेंगे उस बुक ने जब वो बुक रिलीज हुई तो उसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया उस बुक के राइटर जो हैं बहुती मशूर राइटर हैं जिनका नाम है डेल कारनेगी डेल कारनेगी ने बहुती अच्छी अच्छी किताबी लिखी हैं और इनकी आज मैं एक बहुती मशूर किताब के बारे में आपसे डिसकस करूँगा उस किताब का नाम है How to Win Friends and Influence People बतलब आप अपने फ्रेंड्स का दिल कैसे जीते हैं और लोगों को कैसे influence करें डेल कारनेगी को इस चीज में बड़ी महरत हासिल थी वो एक अच्छे businessman भी थे एक author के साथ साथ एक अच्छे businessman भी थे और उन्होंने ये सारा experience अपने उन किताबों में लिखा है और डेल कारनेगी का हमेशा से जुकाव social skills पर रहा है 85% उसकी जो skills होती है उसकी काम्याबी में वो social skills का हात होता है social skills के बारे में डेल कारनेगी ने पूरा लिखा है और इस बुक को कितनी अच्छी तरह उसने रिप्रेजेंट किया है मैं पढ़के बहुत impressed हुआ मैं इसे लिए ये बुक आपके सामने रखने जारा हूँ इस बुक में सबसे पहली बात उन्हेंने कही है सबसे पहला पॉइंट रखा है उन्हें ये कहा है कि आप लोगों को वो दीजिए जो लोग चाहते हैं आप जब लोग से मिल किसी से मिलें तो आप वो बात मत कीजिए जिस काम के लिए आप आए हैं आप पहले उससे मिलिए और उसका दिल जीती है और सबसे आखिर में वो बात कहिए जिसके लिए आप आए हैं मान लीजिए आप किसी भी आदनी के पास जाते हैं और आप डारेक्ट जाके उससे सिर्फ अपने काम के बारे में कहते हैं तो मुझे उमीद है 99% लोग उस काम के लिए फॉरण मना कर देंगे अगर आप यह कहेंगे कि ऐसर आप मुझे आपसे कुछ काम है और मैं यह चाहता हूँ आपसे काम तो मुझे लगता है 99% लोग उस चीज़ को मना कर देंगे तो उसका पहला पॉइंट मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ उसका पहला पॉइंट यही है कि लोगों को वो दीजिए जो वो चाहते हैं फॉर एक्जामपल अगर आप किसी के पास जाते हैं कोई पर्मिशन लेने या कोई उससे बात करने के लिए या आपना कोई काम निकलवाने के लिए प्लीज आप सबसे पहले उसके बारे में बात कीजिए कि सर मैंने आपके बारे में ये सुना है मैं आपसे बहुत तारीफ सुनी है, आपकी आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और मैं आपके बारे में पहले से सुनता आ रहा था, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ माफ कीजेगा इसको बटरिंग नहीं कहेंगे लेकिन सामने वाले का दिल जीतने के लिए आपको ऐसी बाते करने पड़ेगी क्योंकि हर आदमी अपनी तारीफ सुनना चाहता है, हर आदमी अपने बारे में सुनना चाहता है तो प्लीज आप वो बाते कीजिए जो वो चाहता है आप प्लीज वो बाते मत कीजिए जो आप चाहते है इसका एक बहुत अच्छा एक्जामपल मैं आपको दूँगा डेल कारनेगी ने बुक में थोड़ाचा रेफरेंस दिया है उसका अमेरिका में एक जगा का एक गवर्न चाहिए क्योंको उसको मालूम था कि अगर मैं डारेक्ट पर्मिशन मांगूंगा रेल ट्रैक की तो वो मना कर देगा तो उन्होंने कहा कि मिस्टर गवर्नर मैं यह चाहता हूँ कि आपके शहर में एक रेलवेड ट्रैक खुले और उस रेलवेड ट्रैक का मैं नाम आपके नाम पर रखना चाहता हूँ आप देखिए कितनी बड़ी बात है किस तरह लोगों को दिल जीता जाता है आप किसी से भी इस तरह की बात करेंगे तो शायद वो मना नहीं कर पाएगा तो उन्होंने कहा गवर्नर बड़ा खुश हुआ उसने क्या मेरे नाम के ओपर उसने य देल कारनेगी को लगा कि नाम किसी का भी हो लेकिन उससे बिजनस जो आएगा मुझे ही मिलेगा वो नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता और उसने गवर्नर के नाम पर रेलवे ट्राइगी पर्मिशन ले लिए और अपने काम निकाल लिया Second point जो डेल कारनेगी ने लिखा है उसने ये कहा है कि जब भे आप किसी से कोई काम के लिए जाएं या अपना कोई काम मनवाना है आपको या अपनी कोई बात मनवानी है तो please कभी भी जो आप चाहते हैं वो मत कहिए जो दूसरा चाहता है वो उससे सुनिये जैसे कि उसने ए मैनेजर ने ठीक उनसे लेक्चर से एक दिन पहले उनको एक लेटर बेजा और उस लेटर में था कि आपके होटल का किराया 300% तीन गुना बढ़ा दिया है डेल कारनेगी को ये लेटर सुनके बहुत अजीब सा लगा कि मेरे सारे लेक्चर्स के टिकेट बिग चुके हैं सारे म मैमान का इन्विटेशन आ चुका है और मैं लेक्चर्स का मैं सब कुछ तैयारी हो चुकी है और लास्ट मॉमेंट पे इस होटल के मैनेजर ने मुझे लेटर दिया है कि आपका होटल का किराया 3 गुना बढ़ा दिया गया है लेकिन उसको इस बात से ये बड़ा कॉंफिड नहीं है क्योंकि आप एक मैनेजर है और आपका काम एक होटल को प्रॉफिट के ओपर लेके जाना है मुझे लगता है कि अगर आपकी जगा मैं होता तो शायद मैं भी यही करता लेकिन चलिए हम के काम करते हैं आपके होटल के किराय बढ़ाने से आपको क्या फाइदा और अगर मैं यह होटल छोड़ के जाता हूँ तो आपको क्या नुकसान होता है देख लेते हैं एक कंपैरिजन करते हैं उन्होंने कहा अगर मान लीजिए आप होटल के किराय तीम्स गुना बढ़ा देते हैं जो कि मैं नहीं दे सकता और मैं आपका होटल आज ही खाली कर द अमेरिका के बहुत बड़े बड़े लोग आते हैं बड़े बिजनसमेन होते हैं ऑथर्स होते हैं राइटर्स होते हैं हर तरह के बड़े बड़े लोग आते हैं वो मेरे लेक्चर्स में जब आते हैं तो आपके होटल की पब्लिसिटी फ्री में होती है और अगर आप तो आप भी याद रखिएगा कोई भी काम आप लोगों का दिल जीतना है तो याद रखिएगा अपने आप जो चाहते हैं वो पहले प्लीज मत कहिएगा ये कुछ लोगों में होनर होते हैं गर्ड्स होते हैं जिस तरह लोगों का दिल जीता जाता है ये ये काम की बात है आपके अगर आप बिजनसमें हैं तो बिजनसमें भी बहुत फायदे बन होंगी आपकी चीज़ें तीसरी चीज़ में आपसे कहना चाहता हूँ कि प्लीज को कोशिश ये कीजिए ज़्याद से ज़्यादा उसे बोलने दे आप ये कोशिश कीजिए 25% आप बोलने और 75% उसको बोलने दे आप जानते होंगे कि दुनिया में हर आदमी अपने आप में बात करना चाहता है अपने बारे में बात करना चाहता है और हो अपनी जिंदगी का ही यह आप भी मानते होंगे, वो चाहता है कि मेरी बाते करें, मैं इस अपनी फिल्म का हीरो हूँ, और जो भी बाते की जाएं, वो मेरे उपर की जाएं, अगर आप जाके सिर्फ अपने बारे में बात करेंगे उससे, तो मुझे लगता है वो आपकी बात में इंटरस्ट नहीं लेगा, आप भी जानते होंगे यह, कुछ लोगों में यह आदत होती है, वो सिर्फ अपनी बाते करते हैं, वो सिर्फ अपने बारे में कहते हैं, उनको दूसरों से कोई मतलब नहीं है, वो यह नहीं सोचते कि सामने वाला क्या फील कर रहा है, आपने देखा होगा, ऐसे ब यह formula apply कीजिए, ज्यादा से ज्यादा दोस्त बनाएंगे आप, यह एक महीने इस formula को use करके देखिए, आप जिससे भी मिलने जाएं, जिस भी महफिल में जाएं, तो ज्यादा से ज्यादा दूसरों को बोलने दें, और अपने आपको यह कोशिश करें कि अपने बारे में बह इंटरस्ट ले रहा है, अगर आप सिर्फ अपने बारे में बोलेंगे तो वो इग्नोर कर देगा आपको और आपकी बात नहीं सुनेगा, उसको यह लगेगा कि शायद आप उसमें इंटरस्ट नहीं ले रहे हैं, यह छोटी-छोटी चीजें हैं, जिस तरह आप दूसरों क इंटरस्ट लेजिए, पिर आप देखियेगा, एक ऐसा वक्त आएगा कि लोग आपके लिए खड़े होंगे, आपके दुख सुक में शामिल होंगे, आपके लिए फिकर करेंगे, आपके बारे में सोचेंगे, क्योंकि लोग को लगता है कि जो उनके बारे में सोच रहा है, तो एक वक्त ऐसा आएगा, वो भी आपके बारे में सोचेंगे, दोस्तों उमीद है, आपको आज का टॉपिक बहुत पसंद आया होगा, यह छोटी-छोटी चीज़े अपनी जिंदगी में उतार के देखिए, इनको अपने बिहेवियर में लेके आएए, आप देखिएगा, आपके लाइफ बिलकुल बदल जाएगी, जो लोग आपसे बात करना पसंद नहीं करते थे, वो आपको आपसे बात करने के लिए तरसेंगे, उनको लगेगा कि यार यह आपनी बहुत अच्छा है, तो इस सो सब्सक्राइब कीजिए, फिर मिलेंगे आपके आपसे, एक नए टॉपिक में आपके साथ, आज के लिए, हैंक्यू बेरी मन,